Welcome friends, welcome to easy learning zone, easy to learn. मैं हूं संजीव और आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे thirty important previous year question जो आने वाले Ntpc एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा आप लोगों के लिए। इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए आप लोग पहले से लेकर अंत तक जरूर देखें। एंड दोस्तों वीडियो में पूछे गए थर्टी क्वेश्चन में से आप लोगों का स्कोर अगर ट्वेंटी प्लस जा रहा है तो आप लोगों का प्रिपरेशन लेवल बहुत ही अच्छा है। एंड दोस्तों ट्वेंटी से अगर नीचे जा रहा है तो आप लोगों को और भी ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। एंड दोस्तों इससे पहले मैंने आठ बजे एक वीडियो अपलोड कर दिया हूँ। हर रोज़ आठ बजे का एक सीरीज़ शुरू हो गया है। आप लोग अगर नहीं देखते हो तो आप लोग आठ पंद्रह वाला जो वीडियो देखते हो आप लोग आठ बजे भी देखना शुरू कर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों वो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए।
तो दोस्तों आज का क्वेश्चन लेवल है मॉडरेट। तो दोस्तों आज का फर्स्ट क्वेश्चन है Keibul Lamjao national park where located. दोस्तों केबुल लमजाओ नेशनल पार्क कौन से स्टेट में है? ऑप्शन ए में Madhya Pradesh, option B West Bengal, option C Karnataka and option D Manipur. तो दोस्तों बोलिए इसका right answer. Option D Manipur में है केबुल लमजाओ नेशनल पार्क। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है which is the largest commercial bank in India. तो ऑप्शन ए में Reserve Bank of India, option B State Bank of India, option C I C I C I Bank of India and option D Bank of India. तो दोस्तों बोले इसका right answer. Option B State Bank of India largest commercial bank है इंडिया का। नेक्स्ट क्वेश्चन है when was the Reserve Bank of India establish. दोस्तों रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कब इस्टेब्लिश किया गए थे? तो ऑप्शन ए में nineteen thirty five, option B nineteen twenty, option C nineteen twenty eight and option D nineteen forty seven. Option A nineteen thirty five को रिजर्व बैंक इस्टेब्लिश किया गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है Grand Central Terminal Park Avenue New York is the world's. तो ऑप्शन ए में largest railway station, option B highest railway station, option C longest railway station and option D none of the above. तो दोस्तों बोले इसका answer. Option A largest railway station. ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है H one N one virus causes. तो ऑप्शन ए में swine flu, option B blood cancer, option C bird flu and option D lung cancer. तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर राइट आंसर आप लोग बोलिए। ऑप्शन ए स्वाइन फ्लू इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है gun metal is an alloy of. दोस्तों गन मेटल का एलॉय कॉम्पोजिशन क्या है? ऑप्शन ए में copper and zinc, option B copper tin zinc and lead, option C copper tin silver and option D none of this. तो दोस्तों बोलिए इसका right answer.
Option B copper, tin, zinc and lead gun metal का कंपोजिशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है entomology is the science that studies. दोस्तों एंटोमोलॉजी किससे रिलेटेड है? तो दोस्तों आप लोग चारों ऑप्शन देख सकते हैं, इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन होगा राइट ऑप्शन, तो आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर बोलिए। Option B insects. दोस्तों एंटोमोलॉजी इंसेक्ट से इंसेक्ट से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Eritrea which become the one eighty two second member of the U N in nineteen ninety three is in the continent of. तो दोस्तों आप लोग चार ऑप्शन देख सकते हैं, तो बोलिए इसका right answer. Option B Africa. तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा अफ्रीका। नेक्स्ट क्वेश्चन है Garampani sanctuary is located at. तो दोस्तों गरम पानी सेंचुरी कहाँ पर है? तो दोस्तों आप लोग चारों ऑप्शन देख सकते हैं, तो इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन होगा राइट ऑप्शन, बोलिए आप लोग। ऑप्शन बी दिफू आसाम। ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है the World Trade Organization is headquarter at. दोस्तों वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? ऑप्शन ए में है Geneva, option B New York, option C Rome and option D none of this. तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा बोलिए। ऑप्शन ए जेनेवा इसका right answer. Next question which state is called egg bowl of India. दोस्तों एग बाउल ऑफ इंडिया कौन से स्टेट को कहा जाता है? ऑप्शन ए में Haryana, option B Kerala, option C Assam and option D Andhra Pradesh. तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग बोलिए। ऑप्शन डी आंध्र प्रदेश को कहा जाता है egg bowl of India. Next question है the headquarter of West Central Railway. तो दोस्तों वेस्ट सेंट्रल रेलवे का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? ऑप्शन ए में है Bilaspur, option B Jabalpur, option C Hajipur and option D Raipur. तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर बोलिए। ऑप्शन बी जबलपुर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है Durand line is an international border line between. तो ऑप्शन ए में Pakistan Afghanistan, option B India and China, option C India and Pakistan and option D India and Nepal. तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा बोलिए। Option A Pakistan and Afghanistan इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the capital of Finland is. दोस्तों फिनलैंड का कैपिटल क्या नाम क्या है? तो ऑप्शन ए में Santiago, option B Victoria, option C Helsinki and option D Baku. तो दोस्तों बोलिए इसका right answer.
Option C Helsinki इसका राइट आंसर होगा। कैपिटल ऑफ फिनलैंड है हेलसिंकी। नेक्स्ट क्वेश्चन है the fifth biggest planet of the solar system is. दोस्तों फिफ्थ बिगेस्ट प्लैनेट का नाम क्या है सोलर सिस्टम में? तो ऑप्शन ए में है Mars, option B Mercury, option C Earth and option D Saturn. तो बोलिए इसका आंसर। ऑप्शन सी अर्थ होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है for which of the following disciplines of is Nobel Prize awarded. तो दोस्तों बोलिए, आप लोग चारों ऑप्शन देख सकते हैं, तो चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन होगा राइट ऑप्शन इस क्वेश्चन का, तो बोलिए आप लोग। Option D all of the above. तो दोस्तों इन सभी में दिए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है who is regarded as the father of biology. दोस्तों फादर ऑफ बायोलॉजी किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए में Robert Dover, option B Robert Hooke and option C Robert Koch and option D Aristotle. तो दोस्तों बोलिए इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी एरिस्टोटल को कहा जाता है father of biology. Next question है दोस्तों Patna is located on the bank of. दोस्तों पटना कौन सी रिवर साइड है? तो ऑप्शन ए में है Hooghly, option B Tapti, option C Subarnarekha and option D Ganga. तो दोस्तों बोलिए इसका right answer. Option D Ganga. तो दोस्तों पटना गंगा रिवर साइड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Baton Cup is associated with which of the following games. तो ऑप्शन ए में है volleyball, option B badminton, option C hockey and option D football. तो दोस्तों बैटन कप कौन से खेलों से जुड़े हुए हैं बोलिए। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा हॉकी। नेक्स्ट क्वेश्चन है Dilwara temple is situated in. दोस्तों दिलवारा टेम्पल कहाँ पर है? तो ऑप्शन ए में है Delhi, option B Karnataka, option C Rajasthan और ऑप्शन डी कोलकाता। तो दोस्तों दिलवारा टेम्पल कहाँ पर है बोलिए। ऑप्शन सी राजस्थान में है दिलवारा टेम्पल। नेक्स्ट क्वेश्चन है बंधन एक्सप्रेस रन्स बिटवीन। दोस्तों बंधन एक्सप्रेस किस दो कंट्रियों के बीच चलता है? तो फर्स्ट में Delhi and Lahore, second Kolkata and Dhaka, third Kolkata and Khulna, fourth है Attari and Amritsar. Option C Kolkata and Khulna इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है headquarter of Oriental Bank of Commerce located in which state. दोस्तों headquarter of Oriental Bank of Commerce कौन सी स्टेट में है? ऑप्शन ए में Mumbai, option B Kolkata, option C Chennai and option D Haryana. तो दोस्तों बोलिए इसका right answer.
Option D Haryana में है ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स का हेडक्वार्टर। नेक्स्ट क्वेश्चन है जाकिर हुसैन वाज ए, तो दोस्तों जाकिर हुसैन किससे जुड़े हुए थे? तो ऑप्शन ए में veena, option B sitar, option C tabla and option D painter. तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग बोलिए। ऑप्शन सी तबला। तो दोस्तों जाकिर हुसैन तबला वादक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है brown revolution is related to, दोस्तों ब्राउन रेवोल्यूशन किससे संबंधित है? तो ऑप्शन ए में है oil seed, option B petroleum, option C fertilizer and option D leather and coca. तो दोस्तों बोलिए इसका right answer. Option D leather and coca related है ब्राउन रेवोल्यूशन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है polo team has dash number of players. दोस्तों पोलो टीम में कितने नंबर ऑफ प्लेयर होते हैं? तो ऑप्शन ए में है four, option B six, option C seven and option D nine. तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग बोलिए। ऑप्शन ए फोर। ठीक है दोस्तों, पोलो टीम में फोर प्लेयर होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों Hitler party which come into power in nineteen thirty three is, तो दोस्तों हिटलर का पार्टी का नाम क्या था? तो आप लोग चारों ऑप्शन देख सकते हैं, तो बोलिए इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन होगा right option. Option B Nazi party से रिलेटेड थे हिटलर। नेक्स्ट क्वेश्चन है Myanmar does not share its international boundary with, तो दोस्तों म्यांमार कौन से देशों से साथ इंटरनेशनल बाउंड्री शेयर नहीं करता है? तो ऑप्शन ए में Laos, option B Thailand, option C Vietnam and option D India. Option C Vietnam से इंटरनेशनल बाउंड्री शेयर नहीं करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Central Building Research Institute where located. दोस्तों सेंट्रल बिल्डिंग रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर है? तो ऑप्शन ए में है Karnal, option B Kanpur, option C Agartala and option D Roorkee. तो दोस्तों बोलिए इसका right answer. Option D Roorkee में है Central Building Research Institute. Next question है दोस्तों the highest peak in South India is, तो ऑप्शन ए में है Anamudi, option B Doddabetta, option C Nilgiri and option D Everest. दोस्तों हाईएस्ट पीक साउथ इंडिया का कौन सा है बोलिए। ऑप्शन ए अनाईमुदी। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है when is World Children's Day observe. दोस्तों वर्ल्ड चिल्ड्रंस डे कौन सी तिथि को मनाया जाता है? ऑप्शन ए में sixteen November, option B seventeen November, option C eighteen November, option D twenty November. तो बोलिए इसका right answer.
Option D twenty November. ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों ये थे thirty important previous year question जो आने वाले एनटीपीसी एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा आप लोगों के लिए। तो दोस्तों आज का जो फाइव क्वेश्चन का टॉपिक है उस टॉपिक का नाम है प्लेयर एंड बुक्स। दोस्तों प्लेयर एंड बुक्स से मैं आप लोगों को फाइव क्वेश्चन देता हूँ। इस फाइव क्वेश्चन के आंसर आप लोग कमेंट में बोलिएगा या तो आप लोग कॉपी में लिख लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, तो फर्स्ट क्वेश्चन है गोल हुज ऑटोबायोग्राफी। दोस्तों गोल किसका ऑटोबायोग्राफी है। सेकंड क्वेश्चन है playing it my way whose book. दोस्तों प्लेइंग it my way किसका बुक है। थर्ड क्वेश्चन है one century is not enough whose written book. Fourth question है wide angle whose written book. दोस्तों वाइड एंगल किसका रिटन बुक है। फिफ्थ क्वेश्चन है the race of my life whose autobiography. तो दोस्तों रेस ऑफ my life किसका ऑटोबायोग्राफी है। ठीक है दोस्तों, तो इस फाइव क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट में जरूर बोलिएगा। एंड दोस्तों अगर आप लोग कमेंट में नहीं बोलना चाहते हो तो आप लोग कॉपी में लिख लीजिएगा। इससे क्या होगा, आप लोगों को फाइव क्वेश्चन एक्स्ट्रा जानने को लिए जानने के लिए मिलेगा। ठीक है दोस्तों, तो आज का वीडियो यहीं तक था। वीडियो अगर पसंद आए तो एक लाइक जरूर करें एंड दोस्तों वीडियो को आप लोग शेयर जरूर करें अपने फ्रेंड के साथ। एंड दोस्तों कल हो जाएगा एनटीपीसी सीरीज का इक्कीस नंबर टेस्ट। तो दोस्तों इक्कीस डेज के बाद आप लोग क्या करिएगा कि आप लोग कल का जो सीरीज होगा वो तो सीरीज देखिएगा एंड दोस्तों रिपीट करिएगा। फर्स्ट सीरीज हो, जो होगा एनटीपीसी का वो सीरीज भी देख लीजिएगा। इससे क्या होगा, आप लोगों को दोनों सीरीज हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों इक्कीस डेज अगर के बाद आप लोग भूलने लगते हो तो इसलिए इक्कीस डेज के अंदर आप लोगों को दो बार रिवाइज करना होता है। तो इसलिए फर्स्ट जो टेस्ट सीरीज था वो फर्स्ट टेस्ट सीरीज एंड आज का टेस्ट सीरीज, कल का जो टेस्ट सीरीज होगा वो देख लीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं।